Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए आज हम इन्वायरमेंट का पार्ट टू कवर करेंगे। पार्ट वन हो चुका है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। घटना चक्र का प्लेलिस्ट बना दिया गया है और अभी इन्वायरमेंट पूरा कवर किया जाएगा टॉपिक वाइज, ठीक है। चलिए अब विभिन्न संगठन एवं संस्थान इसको देखते हैं। पर्यावरण संरक्षण एवं सुरक्षा की दृष्टि से राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न प्रकार के संगठनों एवं संस्थानों की स्थापना की गई है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी महाराष्ट्र राज्य के नागपुर शहर में अवस्थित है। इसकी स्थापना इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में केंद्रीय लोक स्वास्थ्य इंजीनियरिंग शोध संस्थान के रूप में वाटर सप्लाई, सीवरेज प्लान, इससे संबंधित बीमारियों एवं औद्योगिक प्रदूषण की रोकथाम के क्षेत्र में शोध एवं विकास के लिए की गई थी। इसकी पांच क्षेत्रीय प्रयोगशालाएं चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता एवं मुंबई में हैं। नीरी भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। नीरी जो मंत्रालय है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इसके अधीन काम करता है। वर्तमान में नीरी के जो निर्देशक हैं डॉक्टर अतुल नारायण वैद्य हैं, ठीक। हाँ, अब है N E A. N E A का पूरा नाम है national environment authority. N E A का तात्पर्य है राष्ट्रीय पर्यावरण प्राधिकरण, ठीक। यद्यपि इसका पूरा नाम राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण एन ई ए ए है। राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण का गठन वन व पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। इससे इसे कुछ प्रतिबंधित प्रतिबंधित क्षेत्रों में ऐसे मामलों को देखने के लिए जिनमें पर्यावरण मंजूरी आवश्यक है स्थापित किया गया था। इसे राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तानवे के तहत स्थापित किया गया था ताकि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत क्षेत्रों के प्रतिबंध हेतु किसी भी उद्योग संचालन या प्रक्रिया या उद्योगों संचालन या प्रक्रियाओं की श्रेणी के संबंध में अपील की सुनवाई की जा सके। अब देखते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ।
संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषज्ञ एजेंसी है। डब्ल्यूएमओ जो है यूनाइटेड नेशन की एक विशेषज्ञ एजेंसी है जो पृथ्वी के वायुमंडल की दशा और व्यवहार का अध्ययन करती है। 23 मार्च 1950 को विश्व मौसम विज्ञान अभिसमय वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल कन्वेंशन लागू हुआ था। 17 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को आईएमसी इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल कमेटी विश्व मौसम विज्ञान संगठन वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के नाम से अस्तित्व में आई। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसके वर्तमान महासचिव वर्तमान में इसके महासचिव पेटेरी टलास हैं एवं अध्यक्ष जर्मनी के गेरहार्ड एडिशन हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसको देखते हैं UNEP, United Nations Environment Programme की स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी और इसका मुख्यालय नैरोबी केन्या में अवस्थित है। वर्तमान में इसकी प्रमुख डेनमार्क की इंगर एडरसन है। ठीक है, अब हम देखते हैं E P A, E P A के बारे में देखते हैं। तो environment protection agency, E P A का पूरा नाम है इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की संघीय एजेंसी है जिसकी स्थापना 2 दिसंबर 1970 को की गई थी। यह मानव स्वास्थ्य एवं पर्यावरण संबंधी नियमों के निर्माण एवं परिवर्तन से संबंधित है। अब हम देखते हैं ग्रीन पीस इंटरनेशनल। तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है, ये याद रखना जरूरी है, जिसके कार्यालय 55 से अधिक देशों में स्थापित हैं और इसका मुख्यालय नीदरलैंड के एम्स्टर एम्स्टर्डम में है। ठीक है, अब हम कुछ प्रश्न देखते हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं। हम्म, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी अवस्थित है, तो ये महाराष्ट्र के नागपुर में। ठीक है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी महाराष्ट्र राज्य के नागपुर शहर में अवस्थित है। नीरी भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। ठीक, हाँ, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी कब और कहाँ स्थापित किया गया है? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना किया गया और नागपुर में। ठीक, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान national environmental engineering research institute NEERI की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में नागपुर में की गई थी। वर्तमान में इसके निर्देशक डॉक्टर अतुल नारायण वैद्य हैं। ठीक।
हाँ, एन ई ए से आशय है, ठीक है, तो इस नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी, ठीक। हाँ, एन ई ए का तात्पर्य राष्ट्रीय पर्यावरण प्राधिकरण, नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी से है। यद्यपि इसका पूरा नाम राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण है। एन ई ए का गठन वन व पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। इसे कुछ प्रतिबंधित क्षेत्रों में ऐसे मामलों को देखने के लिए जिनमें पर्यावरण मंजूरी आवश्यक है स्थापित किया गया था। इसे राष्ट्रीय पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तानबे के तहत स्थापित किया गया था ताकि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत क्षेत्रों के प्रतिबंध हेतु किसी भी उद्योग संचालन या प्रक्रिया या उद्योगों संचालन या प्रक्रियाओं की श्रेणी के संबंध में अपील की सुनवाई की जा सके। ठीक। हम्म। अब देखते हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है, तो जिनेवा में है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषज्ञ एजेंसी है जो पृथ्वी के वायुमंडल की दशा और व्यवहार का अध्ययन करती है। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। ठीक है। UNEP UNEP United Nation Environment Programme का मुख्यालय अवस्थित है, तो ये नैरोबी में स्थित है, केन्या के नैरोबी में। ठीक है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम UNEP United Nation Environment Programme की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी और इसका मुख्यालय नैरोबी केन्या में अवस्थित है। हाँ, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का मुख्यालय अवस्थित है, तो कहाँ है? नैरोबी में। हाँ, ईपीए का पूर्ण रूप है, तो ईपीए का पूर्ण रूप है इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन एजेंसी, ये नहीं होगा। इन्वायरमेंटल प्रोहिबिशन एजेंसी, ये भी नहीं होगा। देखते हैं अगला, सी में क्या होगा? हाँ, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, तो यही होगा, सी वाला सही है। ठीक, ईपीए का पूर्ण रूप इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, यह संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की संघीय एजेंसी है। ठीक, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है, तो यह है एम्स्टर एम्स एम्स्टर्डम में। ठीक है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है, ये याद रखना जरूरी है। गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है और इसका मुख्यालय नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में स्थित है। हम्म।
अब ये जो है करंट से रिलेटेड है, ये आगे डिस्कस करेंगे फिर जो करंट रहेगा ठीक। हाँ, अब हम देखते हैं दूसरा टॉपिक, पर्यावरण संरक्षण। पर्यावरण संरक्षण से संबंधित अधिनियम एक्ट बहुत बार एग्जाम में आए हैं ऐसे क्वेश्चन, यहाँ से एक क्वेश्चन आते ही है। तो देखते हैं, पर्यावरण की सुरक्षा के संदर्भ में विभिन्न प्रकार के अधिनियम पारित किए गए और ठीक है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम the environmental protection act 1986 Bharat में वर्ष 1986 में पारित किया गया था। आ चुका है, कई बार पीसीएस में पूछा गया है ये। यह संपूर्ण भारत में लागू है। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 को 1986 1986 को छाता विधान अम्ब्रेला लेजिस्लेशन के रूप में जाना जाता है। तो ये भी पूछा गया है। हम्म। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को क्रियान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 पारित किया। यह अधिनियम केंद्र सरकार को शक्ति देता है कि वह अधिनियम के उपबंधों के अंतर्गत पर्यावरण की गुणवत्ता में सुधार लाने तथा संरक्षण के लिए और पर्यावरणीय प्रदूषण के निवारण, नियंत्रण, उपशमन के उपाय करें। उल्लेखनीय है कि भोपाल गैस त्रासदी के बाद भारत सरकार ने संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 को पारित किया। इस अधिनियम को पर्यावरण संरक्षण की दिशा में बनाए गए अन्य कानूनों में समन्वय बनाने और उन्हें मार्गदर्शन प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। हाँ, अब नेक्स्ट देखते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का गठन पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन किया गया है। ज्ञातव्य है कि 22 जुलाई 2010 को गजट नोटिफिकेशन के द्वारा जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का नाम बदलकर का नाम बदल दिया जा गया है। इस इसके अनुसार परिसंकटमय सूक्ष्म जीवों, अनुवांशिक निर्मित जीवों या कोशिकाओं के विनिर्माण, उपयोग, आयात निर्यात और भंडारण नियम उन्नीस सौ नवासी में अनुवांशिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति शब्दों के स्थान पर जहां कहीं वो आते हैं अनुवांशिक इंजीनियरिंग आकलन समिति शब्द रखे जाएंगे। ठीक है, ये है। हम्म।
अब इसमें देखते हैं, पर्यावरण संतुलन के संरक्षण को प्रत्यक्षतया संबंध वन नीति और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986 का है, जबकि औद्योगिक नीति और शिक्षा नीति में भी पर्यावरणीय दृष्टिकोण को सम्मिलित किया गया है। अब नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम। और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम जो है वर्ष 2010 में जो है पारित किया गया था। भारतीय संविधान के अंतर्गत दिए गए नागरिकों को राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के अंतर्गत दिए गए नागरिकों को स्वच्छ पर्यावरण में रहने के अधिकार, जो जीवन के अधिकार अनुच्छेद 21 के में अंतर्निहित है, के अनुरूप है। ठीक, इस अधिनियम के द्वारा देश भर में एक राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल का गठन किया गया है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष जो हैं जस्टिस आदर्श कुमार गोयल हैं। और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत 18 अक्टूबर 2010 को की गई थी। इसकी स्थापना पर्यावरण बचाव एवं वन संरक्षण और अन्य प्राकृतिक संसाधन सहित पर्यावरण से संबंधित किसी भी कानूनी अधिकार के प्रवर्तन, पीड़ित व्यक्ति अथवा क्षतिग्रस्त संपत्ति के लिए क्षतिपूर्ति प्रदान करने और इससे जुड़े मामलों का प्रभावशाली और तीव्र तीव्र गति से निपटारा करने के लिए की गई। उल्लेखनीय है कि न्यायाधिकरण पर्यावरण के मामलों में द्रुत गति से पर्यावरणीय न्याय देंगे और उच्च न्यायालयों के मुकदमे के भार को कम करने में मदद करेंगे। ठीक है, अब प्रश्न देख लेते हैं। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया तो वर्ष 1986 में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम द एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 भारत में वर्ष 1986 में पारित किया गया था। यह संपूर्ण भारत में लागू है। ठीक, आगे देखते हैं। हाँ, दूसरा है पर्यावरण के परिरक्षण एवं संरक्षण हेतु पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत सरकार द्वारा कब पारित किया गया? तो वही वर्ष 1986 में। पर्यावरण के परिरक्षण और संरक्षण हेतु पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत में वर्ष 1986 में पारित हुआ था। इसे छाता विधान अम्ब्रेला लेजिस्लेशन के रूप में जाना जाता है। वर्ष 1972 में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 पारित किया था। ठीक, अब भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम निम्न में से किस वर्ष पारित किया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। हाँ, निम्नलिखित वर्षों में से कब पर कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। बहुत बार पूछा गया, लगभग में ये आते ही रहते हैं किसी न किसी एग्जाम में। निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया? उन्नीस सौ छियासी में। बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। हाँ, छठवां है पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ईपीए को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो छाता विधान, ठीक है। जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का गठन निम्नलिखित में से किसके अधीन किया गया? ठीक, तो किसके अधीन किया गया? तो ये है खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006, तो ये गलत है। माल के भौगोलिक उपदर्शन रजिस्ट्रीकरण और संरक्षण अधिनियम geographical indication of goods registration and protection act उन्नीस सौ निन्यानवे, ये भी गलत है, ठीक। हाँ, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, तो ये वाला सही है, ठीक है। अब जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का गठन पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अधीन किया गया। ज्ञातव्य है कि बाईस जुलाई 2010 को गजट नोटिफिकेशन के द्वारा जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति का नाम बदल दिया गया है। इसके अनुसार परिसंकटमय सूक्ष्म जीवों, अनुवांशिक निर्मित जीवों या कोशिकाओं के विनिर्माण, उपयोग, आयात निर्यात और भंडारण नियम उन्नीस सौ नवासी में उन्नीस सौ नवासी में अनुवांशिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति शब्दों के स्थान पर जहां कहीं वो आते हैं अनुवांशिक इंजीनियरिंग आकलन समिति शब्द रखे जाएंगे, ठीक है। हम्म, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित हैं? ठीक है, तो वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति, शिक्षा नीति, तो ये चारों सही होंगे, ठीक। पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से प्रत्यक्षता संबंध वन नीति और पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी का है, जबकि प्रत्यक्ष रूप से मतलब वन नीति और पर्यावरण ये इसका है, जबकि औद्योगिक नीति, शिक्षा नीति भी पर्यावरण दृष्टिकोण को सम्मिलित किया है, ठीक है। हाँ, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी, ठीक, एनजीटी भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया 2010 में एक्ट के द्वारा।
हाँ, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी अर्थात राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना भारत सरकार भारत सरकार द्वारा 18 अक्टूबर 2010 को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अधीन की गई थी। इसके द्वारा पर्यावरण संरक्षण, वन एवं प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित मामलों का निपटारा किया जाता है। एनजीटी का पूरा रूप है या पूरा नाम है तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ठीक, हम्म। हाँ, भारत के परिप्रेक्ष्य में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव के संदर्भ में सत्य नहीं है? ठीक है, तो क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म सीडीएम की स्थापना, ठीक, तो ये गलत है, ये नहीं होगा। हाँ ठीक, नेशनल एडाप्टेशन फंड के अंतर्गत 100 करोड़ रुपए का प्रारंभिक कोष के रूप में निवेश, ये भी नहीं। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के सन सिटी में आयोजित बेसिक की 19वीं बैठक में शामिल न होना, तो यही वाला सही है। ठीक है, करंट से थोड़ा रिलेटेड है, देख लेते हैं। हाँ, स्वच्छ विकास युक्ति C D M U N F C C C के कियोटो प्रोटोकॉल की धारा 12 के अंतर्गत वर्णित है सीडीएम। ठीक, इसके तहत एनेक्जर वन के विकसित देश, गैर एनेक्जर फर्स्ट देशों में स्वच्छ विकास युक्ति परियोजनाएँ परियोजनाएँ क्रियान्वित कर कार्बन क्रेडिट प्राप्त कर सकते हैं। कार्बन क्रेडिट का उपयोग विकसित देश अपनी राष्ट्रीय उत्सर्जन प्रतिबद्धता में हुई कमी को पूरा करने में कर सकते हैं। भारत सरकार द्वारा जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए नेशनल एडाप्टेशन फंड की स्थापना की गई है। बेसिक की 19वीं बैठक में शामिल न होने वाला न होने का जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव का सामना करने से कोई संबंध नहीं है। ठीक, ये इसका एक्सप्लेनेशन है। ठीक, हाँ, अब देखते हैं राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा या से प्रावधान के अनुरूप अधिनियमित हुआ या हुए थे। ठीक है, तो इसको देखते हैं हम। हाँ, तो पहले में है स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है, यही वाला सही है, बाकी गलत है। ठीक, हम्म, अब देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के अंतर्गत दिए गए नागरिकों को स्वच्छ पर्यावरण में रहने का अधिकार, जो जीवन के अधिकार अनुच्छेद 21 में अंतर्निहित है, के अनुरूप है। इस अधिनियम के द्वारा देश में एक राष्ट्रीय न्यायाधिकरण नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का गठन किया गया है। ठीक, आगे देखते हैं। हम्म, राष्ट्रीय हरित राष्ट्रीय हरित, एक मिनट, हाँ, राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी किस प्रकार का, किस प्रकार केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी से भिन्न है? ठीक, हाँ, तो पहले में एनजीटी का गठन एक अधिनियम के द्वारा किया गया, ये तो सही है। 2010 में एक एक्ट आया था, उसी के तहत जो है एनजीटी का गठन किया गया। जबकि सीपीसीबी का गठन भारत सरकार के कार्यपालक आदेश से किया गया, तो ये गलत है। ठीक है, हाँ, तो इसीलिए ये गलत हो जाता है। एनजीटी के बारे में सही दिया गया है, लेकिन सीपीसीबी के बारे में सही नहीं है, क्योंकि ये कार्यपालक आदेश से इसका गठन नहीं किया गया था। हाँ, दूसरा है एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है और उच्चतर न्यायालयों में मुकदमे के भार को कम करने में सहायता प्रदान करता है, जबकि सीपीसीबी झरनों और कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है तथा देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने का लक्ष्य रखता है। तो ये भी सही है। ठीक है, हम्म, सही है, दूसरा बी ऑप्शन होगा। हाँ, राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना अक्टूबर 2010 में राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत वनों एवं अन्य प्राकृतिक संसाधनों के पर्यावरण संरक्षण से संबंधित मामलों के प्रभावी एवं तीव्र निपटान के लिए की गई थी। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक संविधिक संगठन है जिसका गठन सितंबर 1974 में जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के तहत किया गया था। ठीक है, इसीलिए फर्स्ट गलत हो गया था। हम्म। अब पर्यावरणीय पर्यावरणीय मुद्दों पर राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का समर्पित क्षेत्राधिकार द्रुत गति से पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है तथा उच्चतर न्यायालयों में मुकदमों का भार कम करने में मदद करता है। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में वर्णित सीपीसीबी के मुख्य कार्यों में नदियों एवं कुओं की स्वच्छता को बढ़ावा देना तथा देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार करना शामिल है। इसीलिए कथन दो सही है। ठीक है, हाँ, अब हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण पर्यावरण परीक्षोपयोगी तथ्य जो है, परीक्षा के लिहाज से जो तथ्य हैं उसको हम देखते हैं। पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य निम्नलिखित हैं। ठीक है, प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है तथा वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा से हो रहे जलवायु परिवर्तन से प्राकृतिक वनस्पति में भी परिवर्तन हो रहे हैं। ठीक है, जलप्रिय पौधे वह हैं, जलप्रिय पौधे वह हैं जो जल में, जैसे वाटर लिली, दलदली भूमि में या तालाबों के किनारे पाए जाते हैं। जल की आर्द्रता कम होने पर इनका क्षरण होने लगता है। ठीक, अब इकोमार्क, तो इकोमार्क को देखते हैं क्या है। इकोमार्क प्रमाण पत्र उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। ठीक है, यह प्रमाण पत्र ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है। ठीक है, हम्म नेक्स्ट, अति नगरीकरण और औद्योगिकीकरण संतुलन विकास, संतुलित विकास, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तथा जैव विविधता के संरक्षण, इन तीनों के लिए हानिकारक है। ठीक, डब्ल्यू एम एडम्स द्वारा लिखित पुस्तक हरित विकास, ग्रीन डेवलपमेंट, इसका पूरा नाम green development environment and sustainability in a demo in a developing world है। यह पुस्तक पहला, इस पुस्तक का पहला संस्करण वर्ष 1990 में प्रकाशित हुआ था। ठीक, हम्म। हाँ, एल्सवर्थ हंटिंगटन द्वारा लिखित पुस्तक का नाम सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट है, जिसका प्रथम प्रकाशन वर्ष 1915 में हुआ था। ठीक, अब देखते हैं साइलेंट स्प्रिंग, तो पर्यावरण विज्ञान से संबंधित एक पुस्तक है जिसकी लेखिका अमेरिकी जीव विज्ञानी एवं संरक्षणविद रेचल कार्सन है और यह पुस्तक सितंबर उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई थी। ठीक, आगे देखते हैं प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक मसानोबू फुकुओका। ठीक, और जो मसानोबू फुकुओका एक जापानी किसान और दार्शनिक थे। ठीक, ये भी देख लेते हैं। हम्म, अब नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण के लिए 17 से 24 वर्ष के 15,000 युवाओं को नियुक्त करने के उद्देश्य से ऑस्ट्रेलिया ने ग्रीन आर्मी को लॉन्च किया। तो ये पूछ सकता है ग्रीन आर्मी को जो है किसने लॉन्च किया था, तो ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने इस कार्यक्रम हेतु 360 मिलियन डॉलर बजट का आवंटन किए थे, जिसे प्रतिवर्ष 500 परियोजनाओं को सहायता प्रदान की जाएगी। अब देख लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, फैक्ट्स हैं। पलाची माड़ा, पलाची माड़ा दक्षिण भारतीय राज्य केरल के पलक्कड़ जिले में अवस्थित है और यह एक छोटा सा गांव है। इस छोटे से गांव का नाम ही है पलाची माड़ा। अब एक ये भी फैक्ट्स है, कोका कोला कंपनी ने यहाँ अपनी इकाई स्थापित की है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है, जिससे बड़े पैमाने पर इस क्षेत्र के जल का दोहन करने के कारण यहाँ पर्यावरण में भारी क्षति हुई है। ठीक, हम्म। पंजाब के मार्कफेड और इजराइल के शयाक के बीच 21 अप्रैल 2001 को हुए एक समझौते के तहत पंजाब में ग्रीन हाउस कृषि के माध्यम से सब्जियाँ उगाई गई हैं। ठीक है, नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी एवं अंतर्राष्ट्रीय मतदान कंपनी ग्लोब स्कैन ने ग्रीन डेस्क 2019 2009 स्कोर के तहत भारत को शीर्ष स्थान दिया है। ठीक है, ये सब करंट से रिलेटेड है तो आने के चांसेस कम हैं, लेकिन देख लेते हैं फिर भी। इसमें विभिन्न देशों में पर्यावरणीय रूप से धारणीय उपयुक्त धारणीय उपभोक्ता व्यवहार के अनुसार अंक दिया जाता है। ग्रीन डेस्क 2014 के स्कोर के अनुसार भारत इस संदर्भ में प्रथम स्थान पर बना हुआ है। ठीक है, भारत में कृषि के पर्यावरण अनुकूल दीर्घस्थायी विकास के लिए मिश्र सस्यन, कार्बनिक खादें, नाइट्रोजन यौगिकीकृत पौधे और कीट प्रतिरोध सस्य किस्मों का प्रयोग सर्वश्रेष्ठ है। ठीक है, अब ये भी फैक्ट देखते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है और प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर, कहीं कहीं पचहत्तर भी मिलता है, में मनाया गया। ठीक है, उल्लेखनीय है कि स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था। पर्यावरण पर यह पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन था। इसी सम्मेलन में पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, लेकिन उन्नीस सौ चौहत्तर ही सही होगा। हम्म। ज्ञातव्य है कि विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। ये सब इम्पोर्टेंट देख लेते हैं। वर्ष 2019 में जो है विश्व पर्यावरण दिवस का केंद्रीय विषय था वायु प्रदूषण, एयर पोल्यूशन। वर्ष 2019 में जो है विश्व पर्यावरण दिवस का मेजबान देश चीन रहा। ठीक है, वर्ष 2020 की थीम जो है जैव विविधता रहा और मेजबान देश कोलंबिया रहा। ठीक है, वर्ष 2021 में विश्व पर्यावरण दिवस की थीम जो है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन रहा और मेजबान जो है पाकिस्तान था। ठीक, हाँ, अब प्रश्न देख लेते हैं। नीचे दो वाक्यांश दिए गए हैं, कथन ये और आर. कथन है ये प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है। आर है जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं। ठीक है, तो कथन ए भी सही है और आर इसकी व्याख्या भी करता है। ठीक, तो ये होगा। हाँ, प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है तथा वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा से हो रहे जलवायु परिवर्तन से प्राकृतिक वनस्पति में भी परिवर्तन हो रहे हैं। जलप्रिय पौधे का जलवायु की आर्द्रता कम होने का क्षरण होने लगता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि कथन और कारण दोनों सही हैं। ठीक, इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है, तो ये सी वाला सही होगा, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। ठीक, हम्म, नेक्स्ट, हम्म, इकोमार्क प्रमाण पत्र उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। इकोमार्क प्रतीक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रिपीटेड है, पर्यावरण के लिए सुरक्षित सामग्री से। हम्म, हाँ, पर्यावरण अनुकूल उपभोक्ता उत्पादों को चिन्हित करने के लिए सरकार ने आरंभ किया है, तो इकोमार्क। ठीक, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित साइलेंट स्प्रिंग, जिससे विश्व के पर्यावरणीय आंदोलन को गति मिली, के लेखक हैं, तो लेखक हैं इनके रेचेल कार्सन। साइलेंट स्प्रिंग पर्यावरण विज्ञान से संबंधित एक पुस्तक है जिसकी लेखिका अमेरिकी जीव विज्ञानी एवं संरक्षणविद रेचेल कार्सन है और ये पुस्तक जो है सितंबर उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई थी। नगरीकरण एवं औद्योगिकरण हानिकारक है, तो संतुलित विकास के लिए, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए, जैव विविधता के संरक्षण के लिए, चारों सही होंगे। ठीक है, हम्म, अति नगरीकरण और औद्योगिकरण संतुलित विकास, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी तथा जैव विविधता के संरक्षण, इन तीनों के लिए हानिकारक हैं। हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक हैं तो W M Adams, W M Adams हैं। प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक हैं तो ये हैं मसानोबू फुकुओका। प्राकृतिक कृषि के अन्वेषक मसानोबू फुकुओका हैं, वह एक जापानी किसान एवं दार्शनिक थे। नेक्स्ट देखते हैं, पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया। हाँ, बीसवीं सदी के अस्सी के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्षों पक्षों पर विस्तार से चर्चा की गई है। निम्नलिखित में से कौन सा एक उनमें से महत्वपूर्ण नहीं है? ठीक है, तो राजनीति एवं विकास। बीसवीं सदी के अस्सी के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्षों पर पक्षों पर विस्तार से की गई चर्चा में प्राकृतिक संसाधनों का क्षरण, पर्यावरण प्रदूषण, जनसामान्य विस्थापन एवं पुनर्वास आदि मुख्य विषय थे, लेकिन राजनीति एवं विकास की चर्चा का विषय नहीं है। ठीक, हम्म, पलाचीमाड़ा जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था अवस्थित है, तो ये केरल में। ठीक, पलाचीमाड़ा दक्षिण भारतीय राज्य केरल के पलक्कड़ जिले में अवस्थित एक छोटा सा गांव है। हम्म। ग्रीन वाश इंगित करता है, तो ग्रीन वाश जो है पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना। ठीक है, पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करना ये जो है ग्रीन वाश इंगित करता है। ग्रीन वाश उस उस स्थिति को संदर्भित करता है जहां एक संगठन अपने पर्यावरणीय प्रथाओं या किसी उत्पाद या सेवा के पर्यावरणीय लाभों के बारे में लोगों को गुमराह करना चाहता है। हम्म। भारत के निम्नलिखित भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसने हाल ही में हरित गृह कृषि ग्रीन हाउस फार्मिंग प्रारंभ की? तो पंजाब ने। ठीक है, इजराइल के साथ मिलकर। ठीक, हम्म। <clears throat> पंजाब के मार्कफेड और इजराइल के फयाग के बीच 21 अप्रैल 2001 को हुए एक समझौते के तहत पंजाब में ग्रीन हाउस कृषि के माध्यम से सब्जियां उगाई गई हैं। हम्म। देख लेते हैं इसको भी, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अपने वार्षिक सर्वेक्षण के परिणाम के रूप में नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी एवं अंतर्राष्ट्रीय मतदान कंपनी ग्लोबल स्कैन ने ग्रीनडेक्स 2009 स्कोर के तहत भारत को शीर्ष स्थान दिया है। वह स्कोर क्या है? ठीक है, तो इसमें बी वाला सही होगा। यह विभिन्न देशों के पर्यावरणीय रूप से धारणीय उपभोक्ता व्यवहार का मापक है। ठीक, हम्म। नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी एवं अंतर्राष्ट्रीय मतदान कंपनी ग्लोबस्कैन ने ग्रीन डेक्स 2009 स्कोर के तहत भारत को शीर्ष स्थान दिया है। इसमें विभिन्न देशों में पर्यावरणीय रूप से धारणीय उपभोक्ता व्यवहार के अनुसार अंक दिया जाता है। अब नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस जिस तारीख को मनाया जाता है तो वो है पाँच जून। हम्म। विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में मनाया गया था। उल्लेखनीय है कि स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आयोजित किया गया था। पर्यावरण पर यह पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन था। इसी सम्मेलन में पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। ठीक है, तो निर्णय लिया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, 1972 में, लेकिन मनाया गया 1974 में। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है तो ये पाँच जून को।
हाँ, ज्ञातव्य है कि पर्यावरण, विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष पाँच जून को जो है मनाया जाता है। ठीक है, वर्ष 2020 के पर्यावरण दिवस का केंद्रीय विषय रहा जैव विविधता। कभी कभी मैचिंग मिला लिया जाता है, इधर देगा 2020, 21, 22, ठीक है, और थीम दे देगा, तो इसीलिए जानना जरूरी है। वर्ष 2021 का केंद्रीय विषय जो है रहा पारिस्थितिक पारिस्थितिकी तंत्र बहाली या इको सिस्टम रिस्टोरेशन। ठीक, हम्म, ठीक है, थैंक यू. चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और नेक्स्ट पार्ट में जो है कवर करेंगे हम पारिस्थितिकी इकोसिस्टम। ठीक है, थैंक यू. चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। ठीक।